जब भी आपको ऐसा AP का कुशन दिखाए देगा सरवपर्थम आप क्या करेंगे दिखिए जब आपको ये मालूम रहता है कि सुरुआत कहां से करना है तो कुशन का हल करना आसान रहेगा लेकिन जब पता रहता है कि सुरुआत कहां से करना है तो आप क्या करेंगे स्वर्व पर्थम यहां दिया है उसको लिखेंगे तो क्या दिया हुए आपको इसका पर्थम पद और अंतिम बंदरेकार पर्थम पद को A से लिखते हैं और अंतिम पद को A N से लिखते हैं अब देखिए यहां पर इसके पदों का योग 36 है ठीक है उसको हम देख लेंगे इसके पदों का योग कितना है 36 है उसको हम देख लेंगे तो यहां ए-n अन्तिम पद क्या है अन्तिम पद अब ऐसे कुशन में थोड़े से आपको फोर्म लें कि अच्छी प्रेटिश होने ची पदों का योग दे रखा है पर्थम पद दे रखा है अंतिम पद दे रखा है इसका मतलब कहीं न कहीं आपको AP के N पदों का जो पर्थम N पदों का योग लिख सकते हैं पर्थम S N बराबर N बढ़ते दो यानि सारव अंतर नहीं आपके पास तो ऐसा formula लगव योग का जिसमें सारव अंतर की जुरूती ना पड़े पर्थम पद प्लस अंतिम पद का formula यह आपका योग का formula लगा देते हैं ठीक है? और S N क्या दे रखा है? 36 दे रखा है मैं क्या बोला? जो चीजें दे रखी है उन से related formula लगा दो आपका अपने आप result आएगा जैसे हमने यह formula लगा दिया तीन चीजें दे रखी है तीन चीजें से related formula लगा दिया है तो आपका यहाँ पर automatic N कमान निकल के आ रहा है ठीक है? तो हमें ऐसा प्रेटिस करना है कि position आपका अपने आप अलो ऐसा कब हो पाएगा जब हमें शुरुआत ठीक से करना आ रहा है वो कैसे होगा आपकी प्रेटिस हो जाएगा तो यहां क्या आगे आपका? इसको यहां बेजेंगे यह किसमे है? यहां भाग में है दूसरी तरफ आएगा तो गुणा में आजएगा एक प्लस गयरा कितना आएगा बारा? यह एन के गुणा में है दूसरी तरफ बेजेंगे तो किसमें आजएगा? भाग में यह आपको मालूम है कि यहां गुणा में होता है भाग में चला जाता है पदों की संख्या बरावर कितना है च्छा है चीक है ओके